मैं डक्टर अमिद बटनागर पंत नगर कृशी विश्विदाले में सस्य विज्ञान विवाग में परधापक के पतपर कायरत हूँ और मैं ये प्रयास कर रहा हूँ किसानों तक सही जनकारी पहुंचें तक ही उसका लाव अपनी खेती में ले सकें इसकें इसके लिए मैंने फाकना चाता हूँ यह है कि जो यूरिया खाद है बहुत जादा प्रयोग की जाती है और इससे जड़ो बहुत सारे भ्रहम है, आज मैं उन्हीं जो मुख्य भ्रहम है उन पर बात करूँगा कि वास्ता में भ्रहम क्या है और वो सच्चाई क्या है तो आप जब पूरा बीडियो देखेंगे तो आपको यूरिया के बारे में जो सच्चाई है वो पता चलेगी तो मेरा निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें तक ही आप यूरिया के बारे में जान सकें देखी यूरिया जो उर्वरक है, रसायनिक उर्वरक है, जो नाइट्रोजन के प्रयुक के जाता है, हम सभी जानते हैं और इसको फेक्ट्री में बनाया जाता है, तो ये सिंथेटिक मेटिरियल है, सिंथेटिक खाद है, और इसका जो फार्मुला अगर हम देखते हैं, chemistry में NS तो यह तो chemistry की बात हुई, जो nitrogen है, वो NH2 form में रहती है, NH2-C-O-NH2, तो यह uria वही है, जो प्रकरतिक रूप से पाई जाती है, पौध में पाई जाती है, मूतर में पाई जाती है, पशुओं के, मनुश्यों के, chemically वो सेम है, लेकिन इसको हम factory में बनाते हैं, ammonia और CO2 का reaction करा कि तो वो अलग process हुआ तो synthetic तो खाद जो है यह synthetic है अगर हम बात करें कि प्रकार कौन सी यह carbonic है या carbonic है बना organic है या inorganic है तो देखिए जैसे मैंने भी आपको फर्म होता है इसमें क्या है carbon है तो जिन products में carbon होता है वो क्या होता है और गनिक होते हैं और के वल oxides को छोड़के oxides हो गए या carbonate हो गए या bicarbonate हो गए cyanide हो गए cyanate हो गए इनको छोड़के जितने भी substances में carbon है वो सारे क्या हैं organic है चुकि urea में carbon है इस कराण से इसका प्रकार जो है organic है अब यह एक लगेगा कि ये यूरिया organic हाद कैसे हो सकती है वास्ता में यूरिया organic ही है क्योंकि इसमें carbon है ये inorganic की chemistry के sense में देखे तो नहीं आती है लेकिन अगर हम organic farming के sense में देखे तो इसका प्रियोग नहीं की जा रही है तो लेकिन आगर हम देखे तो यह organic है लेकिन organic farming के इसका प्रियोग इसलिए वर्जित है क्योंकि यह synthetic है दूसरा यह हम देखें कि इसका मिट्टी पर असर क्या है बहुत लोग यह कहते हैं कि यूरिया डालने से मिट्टी खराब जाती है जमीन के बाद वह ammonium iron co2 में बदल जाती है तो जो यूरिया बनेगा वह ammonium iron बनेगा और co2 gas बनेगा carbon dioxide gas यह co2 gas तो ऊपर चले जाती है और ammonium जो है उसको पौधे ले लेते हैं घहांस ले लेती है सूचमजीब ले लेते हैं तो जो यूरिया पानी में घुल बना रही है वह ammonium और co2 बना रही है co2 gas तो चली अमोनियम बचा अब यह क्या है nutrient है अब मिट्टी इसलिए खराब हो रही है क्योंकि उसके अंदर में organic matter नहीं डाल रहे हैं तो मिट्टी इसलिए खराब हुई क्योंकि हमने उसके अंदर जैवांश पैदार्थ बार से नहीं मिलाए गोवर की खाथ नहीं मिलाई यह हमने लवन आजाते हैं तो यूर्य ने ऐसा कुछ नहीं दिया समस्या यह है कि हम यूर्या का बहुत ज़्यादा प्रयोक कर रहे हैं एकसेशिव अप्लिकेशन कर रहे हैं तो उससे क्या होगा एक पर्टिकुलर आयन की मात्रा बढ़ जाएगी दूसरा की कम हो जाएगी तो पौ यूरिया को संतुनित मातना प्रियुक कर रहे हैं तो हम देखेंगे कोई लवण इसमें नहीं बढ़ते हैं क्योंकि यह अमोनिय मायन बना रहा है जो पौदों के लिए आवशक पोशक तत्व है तो यह कहना कि मिट्टी कोई सीधे खराब कर दे रहा है यह एक ब्रहम है मिट्टी इसले खराब हो रही है क्योंकि हम उसमें जैविक पदार्थ नहीं मिला रहे हैं तो यूरिया डालने करती हैं नहीं है कि हम उसमें जैविक पदार्थ ना मिला है अब हर पॉड़कार की खाद का प्रियोग कीजिए जैबिक खाद भी डालिए हरी खाद भी डालिए जैब रोड़क करिए यूरिया भी कीजिए लेकिन यूरिया ऐस सच कोई सेलिनिटी या साल्ट प्रड्यूस नहीं करता है क्योंकि ये किवल दो चीजों में तूट करके पौदों को उपलब्द हो जाता है अब इसका हम देखें कि फसल पे क्या असर है एक ये ब्रहम है कि यूरिया डालने से पौदों में जहर बनता है या पौदे खराब हो जाते हैं देखे जैसे यूरिया बताया है कोई भी चीज़ को आप बहुत जादा डालेंगे तो वो नुकसान करेगा यूरिया जो मैं भी बताया है कि ammonia तो यूरिया कैया करता है नाटरोजन को देता है अब आप बहुत जादा यूरिया डालेंगे तो पौदे गंतर नाटरोजन जादा चले जाएगी तो दूसे तत्त्तों की कमी आजएगी तो ये गलती हम से हुई, कि हमने क्या किया बहुत ज़्यादा यूरिया डाला, तो ऐसा नहीं है कि फसल में जाके कोई जहर बनाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि यूरिया फसल में जहर बनाता है, ये तो मिट्टी के अंदर घुल के अमोनियम बनाता है, और इसको लोग बिमारी जादा लगती है क्योंकि nitrogen बहुत solubile form में आ जाती है पौधा मैं जादा nitrogen होने के बाइस हो उस पर कीड़े जादा लगते हैं तो यह गलती किस से हो रही है यह हम से हो रही है कि हम बहुत जादा यूरे डाल रहे हैं लेकिन अगर हम संतुलित प्रियोप कर रहे और दूसरे पोशक्तत्यू दे रहे हैं potassium दे रहे हैं calcium दे रहे हैं magnesium दे रहे हैं sulfur दे रहे हैं तो पौधा पूरा स्वस्त रहता है तो ऐसा नहीं है कि यूरे डाला और पौधे के अंदर जहर बन गया ऐसा नहीं होता है यूरिया से ammonium ion जो मैं बार वर बता रहा हूँ आव पौधे के अंदर nitrogen ज्यादा आती है तो रोग बिमारी लगते हैं क्योंकि रोग और कीटों को भी nitrogen चाहिए होती है तो उस nitrogen को लेने के लिए यह पौधों पर attack करते हैं तो ऐसा नहीं है कि यह पौधों पर करेगा दूसरा हम यह देखते हैं कि कोई भी पिला पनो यूरे ड ना रहा है या जिंक की कमी से पिला पना रहा है तो आप युड़र डालेंगे तो पिलापन दूर नहीं होगा तो यह सोचना कि पत्या पीली हो रही है वे यूरे डालनेसे पौधे हरे होते हैं हां अगर नाइट्रों प्रयाप्त और कमी दूसरे तत्की आ रही है आरए से ही दूर होगी नाइटोजिन से नहीं होगी तो अनवाश्य रूप से हम यूरिया डालते हैं और इस तत्थ की कमी है उस तत्थ को डालेंगे तभी वह पूरा होगा तो यह मैंने आपको फसल पर असर बताया तो एक बुरह मिया है कि कीमत यूरिया की बहुत कम है और खादो त手 के सच्चाइ ये नहीं है यूरिया का जो एक बैग बनता है बहुत ज़्यादा कीमत बनता है यूरियाससड़ी पर मिलती है यूरिया का जो एक बैग है करीब 22100 रुपय का एक बैग पढ़ता है 45 की लोग का वास्तOC म में जो झो इंडस्टी में जो सकी कॉस्ट पड़ किमत कमें वास्ता में इसकी वास्तिव कीमत बहुत जादा है लेकिन सब्सीडी पे मिल रही है तो इसकी कमें खराण से ऐसा नहीं है अगर वास्तविक खाम इसकी कीमत देखते जाद क॥ा आज मैंने आपको ये बताए कि ये जो ब्रहम बताए कि फसल में जहर कर देती है, बहुत जल्दी हरा कर देगी, या मिट्टी को खराब कर देगी, ये ब्रहम होते हैं, वास्तिविक सचाई अलग है, और कोई भी खाद है, चाहे गोबर की ही क्यों नहों, वर्मी कमपोस्टी क क्यों ना हो, अगर हम बहुत ज़्यादा प्रियोग करते हैं, तो उसके साथ समस्याइं आती है, अधिक्ता, अती जो होती है, हर चीज की बुरी होती है, यही यूरिया के साथ भी है, कि यूरिया का बहुत ज़्यादा हम प्रियोग कर दे रहे हैं, और दूसरे पोश्य तत प्रियोग करेंगे तो निश्चे तुरूप से अच्छा ही प्रावा आएगा मिट्टी पे भी वातराने पे भी वाईयू पे भी फसल पे भी हर चीज पे तो सिर्फ यूरिया को अकेले दोश दे देना सही नहीं है यह समग से इसली आ रही है क्योंकि यूरिया का बहुत करती है आशा ही मेरी बात आपको समझ में आई होगी और कुछ ब्रह्म आपके दूर हुए होंगे तो आप इन वीडियों से जादा लोंक साथ शेयर करें तो कि उनके ब्रह्म दूर हों और उसके सही बारे में जान सकें अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइ कीजिए जाने वाँ